मैंने इसका लिंगा को डिया हुआ है वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा ओके तो यार इसमें थोड़ी बात करें तो आप सब्सक्राइब को देखते हुए उन्होंने कहा कि जो तर्म फर्स्ट होगा वो अलग होगा जो कि आपका 50 मार्क्स का होगा तो इस से इन्होंने कुछ अभी सर्गूल जारी करा तो देखते हैं क्या है वह तो यहां से स्टार्ट करते हैं जो तुम फर्स्ट एग्जामिनेशन जोंगे विच विल बी कंड़क्टि इन दा मन्त ओव दौम्ब दिसम्बर के बीच में होंगे और दिस वि मतलब यह दोनों मैं से कुछ भी रख सकते हैं मतलब एस पर दा कोवेड-19 कंडिशन जो भी होगी उसके अकोडिंग पर अभी तुम फर्स्ट का तो में पता है कि यह हमारा जो होने वाला है मतलब अब्जेक्टिव ठीक है नेक्स बात करते हैं अकोडिंग टूब फर्स एक्जामिनेशन ओफ दा माइनर सब्जेक्ट विल बे कंड़क्ट इस वीडियो में आपको थोड़ सा बताने वालों कि जो आपके एक्जाम जो होंगे जिसमें आपका इसकिल सब्जेक्ट भी होते हैं कुछ उप्शनल होते ह सब्जेक्ट विल बे कर्ड़क्तिड परमाईनर सब्जेक्ट जो में सब्जेक्ट से लग जो भी होते हैं जो आप एक्स्टा में चूट करते हो आपको एक्टूबर को आने वाली यह बात धिया डगना ओल्विल बी इना ओफलाइन सारे जो एक्जामिनेशन होंगे आपको स्कूल या सेंटर में जाके दिना घड़ से कोई भी ऐग्जामिनेशन नहीं होगा सीवेस्टी इस ओफरिंग 114 मतलब 114 सब्जेक्ट करी क्लास 12 75 सब्जेक्ट कर दिये कि से क्लास 10 वालों को मीनिंग दियर्वाइज सीवेस्ट के एक्जामिनेशन के बीच में खतम हो जाएं लेंग लौस भी दिट्वाइब सब्जेक्ट में जैसे आपका मैथ हो ओगे इंगली शोगे में सब्जेक्ट में होते हैं एक इंच एक बता जिया आपको कि मैथ का एक्जाम आपको जैसे सपोज करो इस देट फिक्स देट वोगी वह पर आपको जो जो आपके ऑप्शनल होगे इससी वाले जो है वह मेंली डिपेंट करता है अघ्जाम एक दिन में हो सकते हैं तो मैंनर सब्जेक्ट जो होगा इसा बट जो माइनर सब्जेक्च जो होगे मायनर मतब स्किल वह यहाँ पर सकते हैं इस सब्जाइक की लिस्ट है सारी यहाँ पर आपका ने क्या चुका है यह टिक है यह पर यह आपका यह पुरी लिस्ट है तो यह बार जरू यार चैक आउट कर लेना इस पुरी लिस्ट को देट शीट जोगी आपको अठा तारिक को मिल जाएगी डूरेशन अग्जाम जाओ 90 मिनट को होगा एक्जामनेशन विल्भी स्टार्ट फ्रोम्दा ग्यारा थर्टी एम को स्टार्ट होगा इंस्टीड ओफ 11.30 ठीक है आफ्टर दा कंडुक्टिंट इन पास कंपार्टमेंट एंड असेंशल रिपीट कैटेगरी आफ्टर अच्छा कोई भी स्टेंट ऐसा नहीं पता जागा कि पास है फेल या नी तंफस्ट एक्जामिनेशन में लिए बाद में ही रिजल्ट करें जब तंफस्ट और तंफस्ट के बाद ही डिकलेर हों लुगा और मेंले यहां पर देखते हैं क्या है प्रेक्टिकल इंटर असेटमेंट प्रजेक्ट में क्पलिटिड इन इस्कूल कोई वर एक्डान्मों को इसींट वीजिए और यह दोनों को ही मिलाकर आपका टोटल रिजल्ट बनेगा और यह रिजल्ट आपका टम सेकिंड के बाद अनौन्स होगा बाकि इसमें आपको ऐसा कुछ ही बतायागा कि आप पास और फेलो में ली बट जो आपकी फाइनल माक्षिट होगी वह बाद में ही डिकलेर करी जाएग तो लिंक और सारी वीडियो प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रेशन मिल जाएगे तो यह बाद चेक आट कर लिजे तो गाइस थैंक्यू सो मच वाचिंग मैं वीडियो आई होप आपको इससे काफी जादा हेल्प मिलियो में तर आप से नेक्शन थैंक्यू सो मच बबाई टेक क बबाई बबाई